Asslam o alikum to all of you, kesy hen ap sab? Umeed karti hoon sab bilkul theek thaak honge, khairiyat se honge. Ji Alhamdulillah main bhi bilkul theek thaak hoon aur khairiyat se hoon. To ji welcome hai aapka mere new vlog mein, aur ji welcome है आपका गोभी वाले पराठों में, <laughs> क्योंकि सबसे पहले आपने यही देखा है तो आप बिल्कुल ठीक देख रहे हैं। मैं ना आलू गोभी के पराठे बना रही हूँ, क्योंकि रात को हमने जो है ना आलू गोभी वाला सालन बनाया था। तो जिस दिन सालन बनाया होता है ना उस दिन अगले दिन आलू गोभी के जो पराठे होते हैं ना वो तो बिल्कुल ही कंपलसरी होते हैं। और ये मेरा आज कैमरा पता क्यों हिल रहा है, साथ साथ हम कर रहे थे बच्चों के साथ वीडियो कॉल और भाई के बच्चों के साथ कर रहे थे ना, तो उनसे बातें करने के चक्कर में ना मैं बार बार उधर हो रही थी और बाद में मैंने देखा हाँ मेरी तो वीडियो बन रही थी, मैं साथ साथ वीडियो बना रही थी और ये मैंने क्या कर दिया। जब वीडियो कॉल आई होती है ना बच्चों की फिर ऐसे ही होता है, मस्ती चढ़ी होती है, तो बस उनसे बात करने की ना। तो फिर यहाँ पे मैंने ना रोटियाँ तैयार कर रही थी और साथ साथ मैंने अम्मी की हेल्प मांग ली। मैंने कहा अम्मी आप ऐसा करें कि आप रोटियाँ पकाती जाएँ, मैं बनाती जाती हूँ, क्योंकि आज हमारा नाश्ता ना बहुत ज़्यादा लेट हुआ हुआ था, तो तकरीबन दस बजे तो मैं नाश्ता बना रही हूँ। तो खैर मैंने कहा चलो जी कोई बात नहीं है, हम थोड़ा सा लेट भी हो जाएगा तो कुछ नहीं होता, कौन सा हमारे घर में ना किसी ने जाना होता है ना स्कूल ना कॉलेज कहीं भी, तो इस वजह से फिर। और यहाँ पे अभी भी कॉल चल रही है इसलिए अम्मी भी आस्ता आस्ता लगी हुई हैं। और फिर उसके बाद जी रोटियाँ तो हो गई थी तैयार, तो मैंने कहा चलो मैं जल्दी से चाय बना लेती हूँ। और वैसे भी जब चाय बन रही होती है ना तो तब बिल्कुल एंड हुआ हुआ होता है नाश्ते का, और इतना कोई दिल कर रहा होता है चाय का, चाय पीने का। और यहाँ पे जैसे वो चाय नज़र आ रही है ना, इस तरह की चाय हो ना तो बंदे का बार बार दिल करता है कि चाय पिए। आपका दिल कर आया देख के या नहीं कर आया तो फिर बना के पी लें। और यहाँ पे मेरी तो हो चुकी है तैयार, साथ ही रोटियाँ भी तैयार हो गई हैं और साथ ही चाय भी तैयार हो गई है। इतने मज़े के पराठे बनते हैं, मैं कहती हूँ आलू के पराठे भी बड़े मज़े के होते हैं, आलू गोभी के पराठे भी बड़े मज़े के होते हैं। मतलब कौन सा छोड़े कौन सा खाए, कौन सा बोले कि मेरा फेवरेट है कौन सा नहीं फेवरेट। तो खैर अब तो यही कह सकते हैं कि मेरे तो सारे फेवरेट हैं। वाकई में जो आलू गोभी के पराठे होते हैं ना, इस तरह की चीज़ें मतलब मेरे तो बहुत ही फेवरेट है सर्दियों में। गर्मियों में तो कभी सोचा भी नहीं जाता, लेकिन सर्दियों में बहुत ज़्यादा फेवरेट होती है। और फिर नाश्ता करने के बाद थोड़ा सा हमने माल पैक किया था, पड़ा हुआ था रात का ही, तो वो अब्बू लेकर चले गए। तो हमने कहा कि हमें भी बाज़ार ले जाएँ, हमारे दो तीन काम पेंडिंग पड़े हुए हैं। और जब से Sardi आई है ना, ये एक मंथ हो गया तकरीबन हम बाज़ार नहीं गए, वरना मैं और अम्मी छोटे मोटे कोई काम होता है ना तो हम चले जाते हैं और चक्कर लगा लेते हैं। और ये देखें हम जब घर से निकले हैं ना, मतलब अपने अपनी गली से निकले थे, तो यहाँ तक मैं वीडियो शूट करती रही हूँ। और सिर्फ़ और सिर्फ बाइक के ऊपर एक मिनट लगता है हमें बाज़ार पहुँचने में, तो जो है ना पैदल आए तो फिर पाँच मिनट लग जाते होंगे। तो खैर छोटे मोटे कामों के लिए मैं तो अम्मी जैसे होता था ना तो आ जाते थे, लेकिन अब इतनी Sardi पड़ रही थी तो हमने कहा, हमने सोचा ही नहीं कि बाहर आएँ और कोई काम कर लें। तो खैर फिर आज जो है ना हमने हिम्मत करके तो अब्बू का तरला किया कि हमें जो है ना आप बाज़ार ले जाएं। तो शुक्र है कि वो मान गए थे, क्या कहते हैं चलो फिर आ जाओ, मैं तुम लोगों को वहीं पे छोड़ दूँगा क्योंकि उसी साइड पे मैंने जाना है, तो फिर आ जाओ। तो फिर हम आ गए उनके साथ और बाइक पे इतनी शदीद Sardi लगती है ना कि क्या ही बोले बंदा। और यहाँ पे आके दो लम्हे सुकून के मिले थे। शॉप काफ़ी छोटी सी थी और इतना इसमें सुकून था, हालांकि हीटर वगैरह तो कोई चल नहीं रहा था, लेकिन Sardi नहीं थी। हमें बाइक पे ऐसे लग रहा था जैसे कोई चपेड़े मार रहा है Sardi की। और यहाँ पे जो है ना हमारा काम ये था कि ये जो है ना थी शॉप, ये आपको नज़र आ ही रहा है कौन सी शॉप है। तो यहाँ पे हमने दुपट्टे पीको करवाने थे, इतनी देर के हमारे वो सूट पड़े हुए थे और अभी मैंने वैसे सिलाई करने, सिलाई भी नहीं हुए, तो खैर कटिंग करके उनकी तो मैंने रखा हुआ है। तो अम्मी कहती हैं चलो दुपट्टे को इनको पीको करवाते हैं, क्योंकि ये हमने कपड़े लिए थे जो गली में आते हैं ना मर्द बेचने के लिए, तो फिर उनसे ले लिए थे क्योंकि हमें पसंद आ गए थे। तो हाँ अम्मी कहती हैं चलो इनसे ले लेते हैं, तो इस वजह से फिर दुपट्टे हमारे रह गए थे, तो फिर हमने वो करवा लिए। उसके बाद हम आए थे मोबाइल शॉप पे, यहाँ पे भी हमारा थोड़ा सा काम था, तो हमने कहा चलो जी अब हम ये कर लेते हैं। और इस शॉप में भी, शॉप के किसी भी शॉप में चले जाओ ना उसमें Sardi नहीं लग रही होती, तो बाहर इतनी ज़्यादा Sardi लग रही होती है। मोबाइल एक दो ठीक करवाने वाला था, वो चेक करवाया। हमने कहा कि चलो अभी जो है ना हम इनको दिखा लेते हैं, अगर तो सही होता है तो ठीक है। और वैसे भी ना मैं इतना डर डर के वीडियो बना रही होती हूँ, मुझे ऐसा लग रहा होता है कि कोई ये ना बोल दे आप क्यों वीडियो बना रही हैं, तो फिर मैं उसको क्या बताऊँगी। तो खैर फिर भी मुझे जैसे मौका मिलता है ना मैं थोड़ा थोड़ा शूट कर लेती हूँ। मैं जब समझती हूँ मेरी तरफ कोई नहीं देख रहा तब मैं वीडियो बना लेती हूँ। पता नहीं ये स्टार्टिंग में होता है, हालांकि मुझे काफ़ी देर हो गई है व्लॉगिंग बनाते हुए, लेकिन फिर भी अभी तक ना मुझे थोड़ी सी हिचकिचाहट होती है। तो खैर कभी कभी ख़त्म भी, कभी कभी नहीं भी होती, तो मुझे ऐसा लगता है कि मेरी भी ख़त्म हो जाएगी, लेकिन जो कोई न्यू बंदा होता है ना उसके सामने मैं, मैं ज़रा हिचकिचाती हूँ, वरना मुझे इतना कोई नहीं होता। घर में तो मैं बनाती रहती हूँ। और फिर उसके बाद हमने सोचा कि चलो हम जो है ना चाट ट्राई करते हैं, क्योंकि ये वाला जो है ना शॉप बड़ी फेमस हुई हुई थी, तो हमने कहा चलो जी हम इनकी ट्राई करते हैं। और यहाँ पे जी जा रही थी फ़ौजियों की गाड़ियाँ, और गाड़ियाँ देख के तो मुझे वीडियो का होश ही भूल गया। <laughs> हालांकि मैं उनकी बना सकती थी सीधे से, लेकिन वो कैमरा मेरा नीचे हो गया और मैं देख के उनको पागल। अच्छा आपने भी बताना कि आपको अच्छा लगता है कि फ़ौजियों की गाड़ी गुज़रे और इनको जो है ना सलूट किया जाए। मेरा तो बड़ा दिल करता है, बचपन में हम करते होते थे ना बाय बाय, तो मेरा अब भी दिल करता है कि मैं करूँ। फिर मैं कहती हूँ इन्होंने कहना इतनी बड़ी लड़की कर रही है, तो बस इस वजह से फिर मैं शर्मा जाती हूँ। और ख़ैर यहाँ पे अभी हम वापस आ गए थे और Sardi इतनी ज़्यादा हमें लगी थी ना, तो अम्मी भी बोल रही थी कि इस मौसम में बंदा वैसे बाज़ार जाने से बेहतर है घर में बैठ के ना किसी से दो चपेड़े खा ले। तो मैंने कहा अब जो काम है वो तो करना ही करना है ना। तो खैर हम जल्दी से घर आ गए थे क्योंकि बाबा का वेट नहीं कर सकते थे, उन्होंने लेट हो जाना था। तो फिर हमने तो घर में आके फिर और भी काम करने होते हैं।
और जी यहाँ पे ये चाट होने लगी है ट्राई तो इसमें ना मैंने एक चम्मच लगाया तो मुझे लगा कि स्पाइसी नहीं है इतनी ज़्यादा। शायद उन्होंने इसलिए रखी हो, कुछ लोग स्पाइसी नहीं खाते, कुछ खाते हैं तो फिर उन्होंने जो है ना नॉर्मल रखी हुई थी, दरमियानी थी। वैसे जायका इसका बिल्कुल ठीक था तो बस मैंने फिर सोचा कि चलो इसके ऊपर ना चाट मसाला थोड़ा सा डाल लेते हैं, हमारा क्या जाता है, क्योंकि हमें तो स्पाइसी पसंद है, हम इस तरह के कोई भी फ़ूड है ना वो स्पाइसी खाना पसंद करते हैं। तो इस वजह से फिर मैंने ना इसके ऊपर मसाला डाल लिया था और वैसे भी ना ये थी काफ़ी मज़े की। आई थिंक उन्होंने ना मीठी चटनी और जो होता है दही वगैरह वाली चटनी और पुदीने की चटनी सारा कुछ मिक्स करके ना इसके ऊपर डाला हुआ था और इस वजह से इतनी ज़्यादा मज़े की थी और थोड़ा सा मसाला डाला तो थोड़ी स्पाइसी भी हो गई तो सारा काम डबल हो गया। और उतनी देर में ना थोड़ी देर के बाद बाबा भी आ गए थे और वो लेकर आए थे जी फिफरा। और आप सब तो जानते हैं कि फिफरा हमारे घर में कितना ज़्यादा खाया जाता है और हमारे घर में ना सबका ही बहुत फेवरेट है। तो इस वजह से फिर मैंने और अम्मी ने सोचा कि हम जल्दी से इसको करके ना बना के तो जल्दी से इसी को पका लेते हैं और कुछ नहीं पकाते, वरना तो अगर थोड़े से लेट हुए हुए थे, इस वजह से फिर हमने कहना था कि चलो सुबह बना लेंगे। तो लेकिन हमने ये समझा कि हम इसी वक्त बनाते हैं और इसी वक्त खाएंगे, क्योंकि हमारे घर में वैसे भी बहुत ज़्यादा पसंद किया जाता है और इसको अगर फ्रिज वगैरह में रखा जाए ना तो वो भी बिल्कुल सही नहीं होता। तो इस वजह से फिर हमने उसी टाइम पे बना लिया था और यहाँ पे जो है ना ये बन चुका है, इसकी फ़ाइनल लुक आप देख सकते हैं। और इसको ना इसी तरह से रख के खाया जाता है, इसीलिए मज़ा आता है क्योंकि इसमें तो ना कोई ग्रेवी होती है ना कोई शोरबा होता है, तो बस इसी तरह से रख के तो इसको खाया जाता है। और जैसे ही हमारे घर में फिफरा बनता है ना तो सबसे पहले तो रोटी तो जब बननी होती है बननी होती है, लेकिन सबसे पहले हमने जो है ना इसका ये ट्रायल लेना होता है कि ये कैसा बना है। <laughs> तो बस अब वो कह रहे थे कि लाओ मुझे चेक करवाओ, और मैंने खा के तो फिर जाना है शाम तक अड्डे के ऊपर अपने दोस्तों के पास जाके बैठना है, तो फिर आऊँगा फिर रोटी खाएंगे। तो मैंने कहा चलें जी ठीक है, आपका हुक्म हम ले आते हैं। तो मैं सोच रही थी कि मैं यहीं पे वीडियो का भी एंड कर देती हूँ, तो यही लास्ट तक था। तो इंशाल्लाह आपसे मुलाकात होगी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा। कीप स्माइलिंग एंड अल्लाह हाफिज़।